हेलो स्टूडेंट्स, हमने प्रीवियस वीडियो में स्टार्ट किया था एक नया चैप्टर, वो है first order partial differential equation. उसके अंदर हमने ये जो स्टैंडर्ड नोटेशन है वो ऑर्डर एंड डिग्री कैसे फाइंड करते हैं वो देखा था। एंड then important topic ये है formation of a PDE. So कोई भी एक इक्वेशन दिया हो, ओके, कोई फंक्शन दिया हो, तो वहाँ से हमें क्या बनाना है, एक PDE पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना है। तो वो कैसे बना सकते हैं, तो उसके लिए भी हमारे पास दो मेथड है। पहली है by elimination of arbitrary constant, तो वो हमने देखा है, ओके, उसके बेस पे हमने एग्जाम्पल भी तीन चार देखे हैं। और दूसरी मेथड है by elimination of arbitrary function, और उसके अंदर भी दो पार्ट है। सो, पहला पार्ट हमने ऑलरेडी देखा था, जो आर्बिट्ररी कांस्टेंट में जैसे करते थे पार्शियली डिफरेंशिएशन, बस वैसे ही हमें करना है, ओके। तो उसका एक एग्जांपल देखा था, तो आज हम वही कंटिन्यू करते हैं और उसका जो दूसरा पार्ट है वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, वो इम्पोर्टेंट है इसलिए। तो ये आज हम बात करेंगे by elimination of arbitrary function. तो वहाँ पे कोई एक फंक्शन दिया होगा ऐसा, एक्चुअली आर्बिट्ररी कांस्टेंट में मैंने बताया जेड इक्वल टू कोई भी दे देते हैं ना, ए एक्स स्क्वायर या A x plus B Y ऐसा, ओके। तो वहाँ पे हम ए एंड बी जो है आर्बिट्ररी कांस्टेंट उसको हम एलिमिनेट करते थे। अब यहाँ पे क्या दे दिया, कोई भी एक फंक्शन दे देते हैं ऐसा। कल हमने एग्जांपल देखा था f of x square minus y square का, तो ये कोई एक फंक्शन दे देते हैं, बस उसको एलिमिनेट करना है, मतलब फंक्शन को रिमूव करके हमें पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन बनाना है। तो ये हमने, ये दूसरा पार्ट है वो हम कल देखेंगे। सो ये एग्जांपल जो है एग्जांपल नंबर वन वो हमने देखा था ऑलरेडी कल, राइट। सो आज हम देखते हैं, ये थोड़ा इम्पोर्टेंट एग्जांपल है, इम्पोर्टेंट यानी आपको आना चाहिए डिफरेंशिएशन अभी। Form of partial differential equation by eliminating the arbitrary function. So ये जो है by eliminating the arbitrary function, ये नहीं भी दिया हो तब भी आपको ये देख के पता चल जाना चाहिए कि यहाँ पे एक फंक्शन दिया हुआ है, okay. From x y z equal to phi of x plus y plus z, तो यहाँ पे फंक्शन एफ नहीं लिखा है, फाइव एफ की जगह पे क्या लिखा है, फाइव, ओके, कुछ भी लिखो, लेकिन ये क्या है, एक फंक्शन है।
तो हमने बात की थी वैसे कि एक्स एंड वाई जो है वो क्या है, एक इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, एंड जेड क्या है, एक डिपेंडेंट वेरिएबल है, and that depends upon the X and Y. So Z जो है वो एक्स एंड वाई का ही एक फंक्शन होता है, गेटिंग। तो उसको हम कांस्टेंट कंसिडर नहीं कर सकते, उसका पार्शियली डिफ्रेंसिएशन हमें करना पड़ता है, राइट। सो बात ऑलरेडी मैंने बोली थी, ओके। सो अब कैसे करते हैं इसको, तो जो भी दिया है उसको पहले लिख देते हैं सेम। आ, थोड़ा छोटा ही कर देता हूँ क्योंकि लिखने में इजी रहेगा मुझे। चलो या तो एक काम करते हैं, ओके चलो ये जो दिया हुआ है फंक्शन वो हम लिख देते हैं पहले, X Y Z equal to phi of X plus Y plus Z. अब हम क्या करते हैं, अभी आर्बिट्ररी कांस्टेंट में भी हमने यही किया था और आर्बिट्ररी फंक्शन को एलिमिनेट करना है तो हम क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे फंक्शन दिया है, इक्वेशन दिया है, उनका पहले एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंसिएशन करना है एंड then उसका एक इक्वेशन आ जाएगा तो उसको नंबर वन दे दो, एंड then उसको ही सेम इक्वेशन को y के रिस्पेक्ट में हमें पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है, जो भी आंसर आएगा उसको नंबर दो दे दो। सो ये वन एंड टू जो इक्वेशन आएंगे वो देखो, उसके बेस पे से हम फंक्शन को आराम से एलिमिनेट कर सकते हैं। तो इसका हम पहले क्या करेंगे, उसको नंबर वन दे दिया है बुक में, तो डिफ्रेंशिएटिंग इक्वेशन वन मतलब इनको partially with respect to x, ordinary differential नहीं करना है, यहाँ पे पार्शियली डिफ्रेंशिएट करना है, राइट। सो कैसे करेंगे, तो देखो मैं आपकी आपको राइट साइड का पहले बताता हूँ। सो कोई भी ये फंक्शन है ये एक्स वाई जेड के फॉर्म में, राइट। तो हमने क्या किया था कल, एफ ऑफ एक्स होता है तो उसका डेरिवेटिव हम क्या लिखते हैं, एफ डैश ऑफ एक्स लिखते हैं, और मल्टीप्लाई ये एक्स अंदर जो भी होगा उसका अगेन करेंगे मल्टीप्लाई करके, ओके। तो यहाँ पे भी ऐसा ही होगा, ये एफ की जगह पे फाइव है तो ये फंक्शन का डेरिवेटिव क्या लिखेंगे, partially phi dash, phi dash of x plus y plus z into ये जो ब्रैकेट में है उसका डिफ्रेंसिएशन करना है। तो क्या आएगा, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो एक्स का जो डेरिवेटिव है वो वन आएगा, प्लस ये वाई क्या है, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो कांस्टेंट, तो उसका क्या आएगा, जीरो आएगा, प्लस ये जेड को कांस्टेंट नहीं ले सकते क्योंकि ये एक्स एंड वाई का फंक्शन होता है, तो उसका पार्शियली डिफ्रेंसिएशन क्या लिखेंगे, del z by del x, getting. So answer क्या आएगा, ये जीरो निकाल दो तो one plus del z by del x आ गया, सिंपल है। तो ये राइट साइड तो आपके लिए सिंपल है, ये कैसे है वो मैंने बताया। अब हम बात करते हैं लेफ्ट साइड की, एक्स वाई एंड जेड। तो देखो यहाँ पे हम एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं ना, एक्स वाई एंड जेड है, तो एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो एक बात याद रखना, एक्स तो कांस्टेंट नहीं होगा और जेड भी कांस्टेंट नहीं है, तो कांस्टेंट क्या है, वाई, तो उसको बाहर निकाल दो। और किसका करना है हमें, एक्स एंड जेड का पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करना है। तो कैसे करेंगे, वाई तो बाहर ही है, चलो अब पहले एक्स का करें तो एक्स जेड कांस्टेंट हो जाएगा इसके लिए मान, तो जेड को ऐसे ही लिखो और एक्स का क्या हो जाएगा वन प्लस, अब क्या करें, एक्स को एज इट इज रखो, जेड का क्या होगा del Z by del X, Y को मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा Y Z plus X Y del Z by del X. तो देखो ये दोनों, ये वाई जेड है प्लस ये X Y del Z by del X आ गया आंसर। रेडी, इस तरह से हमें करना है। अब क्या करेंगे, हमें पता है standard notation del Z by del X equal to हम क्या लिखते हैं, स्मॉल पी। तो यहाँ पे देखो del Z by del X की जगह पे स्मॉल पी लिखा है, यहाँ पे भी स्मॉल पी लिख दिया। तो इक्वेशन आया, इसको वन बोला था तो इनको बोलो इक्वेशन नंबर टू। तो ये जो भी एग्जाम्पल दिया है, यहाँ पे जो भी इक्वेशन दिया है ये उनका हमें अभी एक्स के रिस्पेक्ट में हो गया पार्शियली डिफ्रेंशिएशन। अब हमें इनका ही किसके रिस्पेक्ट में करना है, वाई के रिस्पेक्ट में। तो सेम मेथड से करेंगे। राइट साइड का क्या आएगा, फाई है तो फाई डैश आएगा, phi dash x plus Y plus Z into ये ब्रैकेट का करना है x plus Y plus Z का, तो वाई के रिस्पेक्ट में कर रहा है तो इंटू क्या आएगा, देखो ये तो लिखा ही है, इंटू में ऊपर लिखता हूँ, एक्स का क्या आएगा जीरो क्योंकि वाई के रिस्पेक्ट में कर रहा है, प्लस वाई का क्या आएगा वन प्लस जेड कांस्टेंट नहीं ले सकते तो डेल जेड बाई क्या लिखेंगे del Y, so one plus del Z by del Y आएगा ये, देखो ये phi dash x plus Y plus Z into one plus del Z by del Y. So right side का हो गया। लेफ्ट साइड का जो है एक्स वाई जेड का, वो हमने यहाँ पे जो किया एक्स के रिस्पेक्ट में वैसे ही करना है, लेकिन यहाँ पे वाई के रिस्पेक्ट में करना है। तो एक्स को बाहर निकाल देंगे, कांस्टेंट है, ओके, और हम किसका करेंगे वाई का, और जेड तो है ही, तो वाई का क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, कांस्टेंट है ना, दोनों को बाहर निकाल दिया, प्लस एक्स तो कांस्टेंट ही है, मैंने लास्ट टाइम बताया तब मैंने पूरा बाहर निकाल दिया था, अभी ऐसा ही रखा है। अभी वाई को एज it is रखते हैं और जेड का क्या करते हैं डेरिवेटिव वन बाई वन, तो क्या आएगा del Z by del Y. तो आ गया इक्वेशन। अभी देखो एक्स जेड है ये plus X Y del Z by del Y, okay. अब हमें स्टैंडर्ड नोटेशन पता है, del Z by del Y जो है उसको हम क्या बोलते हैं स्मॉल क्यू। तो यहाँ पे del Z by del Y की जगह पे क्यू लिखा है, यहाँ पे भी क्यू लिख दिया है। सो देखो ये मेन इक्वेशन आया हमारा, ये इनको वन बोला था, ये टू आया, सॉरी आ, ये वन, ये टू और ये थ्री। अब हमें क्या करना है, ये दो इक्वेशन आ गए मेन, एक्स के रिस्पेक्ट में एंड वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफ्रेंशिएट किया तो। अब ये दोनों इक्वेशन देखो, उसमें ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, स्क्वायर करो, डिवाइड करो, कुछ भी करो, हमें क्या करना है, ये जो फंक्शन दिया है ना उसको एलिमिनेट करना है मेन, तो वो नहीं आना चाहिए आंसर। तो कैसे करेंगे, यहाँ पे ये जो है ना, ये number two divide by number three कर देंगे तो देखो ये कैंसिल ही हो जाएगा पूरा, तो रहेगा क्या, ये y z plus x y p divide by ये हो जाएगा, ये है, और यहाँ पे one plus p divide by क्या हो जाएगा, वन प्लस क्यू। तो ये फंक्शन एलिमिनेट हो गया आराम से, इजी हो गया। ओके, तो ये आ गया। अब क्या करना है, बस उसको थोड़ा सिंप्लीफाई करना है। तो ई क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर दो, ये इनके साथ मल्टीप्लाई होगा, ये टर्म इनके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगी, राइट। तो यही लिखा है, देखो ये वन प्लस क्यू इंटू ये term, one plus P into ये टर्म। अब क्या करो, ब्रैकेट को ओपन कर दो, वन को ये दोनों के साथ मल्टीप्लाई करो, देन क्यू को ये दोनों के साथ मल्टीप्लाई करो, okay. Then P and Q जो है मेन, वो पार्शियल डेरिवेटिव टर्म है हमारी, याद रखना, ओके। वो कौन कौन सी टर्म में है वो कॉमन निकालो। देखो यहाँ पे पी है, आ, दूसरा कहाँ पे है ये, ओके। आ, एक बात याद रखना कि ये पी क्यू वाली एक साइड पे ले लेना, यहाँ पे पी या क्यू है नहीं है तो उसको राइट साइड ले लो, तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, माइनस वाई जेड, और पी क्यू बिना यहाँ पे क्या है एक्स जेड, तो उसको एज इट इज़ रखो। तो और ये सारी तीनों टर्म में पी एंड क्यू है, उसको लेफ्ट साइड ले लो। बाद में पी एंड क्यू वाली टर्म को इकट्ठा लिखो और कॉमन निकालो, तो ये आ जाएगा। और देखो यहाँ पे और कॉमन निकलता है एक्स, तो एक्स को बाहर निकाल दिया। यहाँ पे क्या कॉमन निकलता है वाई को, तो वाई को कॉमन निकाल दिया। और ये दोनों में किसको कॉमन निकलता है जेड, तो जेड को कॉमन निकाल दिया, राइट। सो बहुत ईजी है, सिर्फ हमें बाद में सिंप्लीफिकेशन करना है। मेन इंपॉर्टेंट है कि आपको एग्जाम्पल पता होना चाहिए कि कौन सी टाइप का है, एक्स के रिस्पेक्ट में कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, वाई के रिस्पेक्ट में कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं। ये दो एक क्वेश्चन आ गया, बाद में हम आराम से उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। ओके, चलो अब हम नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। ये दो बार आया, देखो सेवनटीन एंड ट्वेल्व के अंदर, दिखने में बहुत ईजी लगता है।
Form of partial differential equation. अब देखो कौन सी मेथड वो नहीं दी है, लेकिन ये z इक्वल टू क्या दिया है, ये फॉर्म दिया है, ये फॉर्म मतलब एफ ऑफ, मतलब ये फंक्शन दे दिया, तो हमें क्या करना है, ये फंक्शन को एलिमिनेट करना है। तो मेथड क्या हो जाएगी, बाय एलिमिनेटिंग आर्बिट्ररी फंक्शन। तो सिंपल, हमें कुछ नहीं करना है, यहाँ पे क्या करते हैं, एक काम करते हैं, ये एक्स बाई वाई है ना, तो उसको कुछ एज्यूम कर लेते हैं, शॉर्ट में लिखना इजी रहेगा। सो you equal to क्या कर देता है, एक्स बाई वाई। तो इनको क्या लिख सकते हैं हम, z equal to f of u लिख सकते हैं। सो you equal to क्या हो जाएगा, एक्स बाई वाई। ओके, तो देखो किस तरह से करना है, जो भी दिया है उसको हमें पहले क्या करना है, एक्स के रिस्पेक्ट में एंड वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो हमने क्या लिखा शॉर्ट में, z इक्वल टू क्या लिखा, एफ ऑफ यू। मैं साइड पे लिख देता हूँ थोड़ा, z इक्वल टू क्या लिखा, एफ ऑफ यू, और u इक्वल टू क्या है, एक्स बाई वाई। अब क्या करना है, ये जो हमारा है इक्वेशन उसको हमें x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। कैसे करेंगे x के रिस्पेक्ट में, तो ये z जो है वो कांस्टेंट नहीं है, तो x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो क्या लिखेंगे हम, del z by del x लिखेंगे x के रिस्पेक्ट में, और ये फंक्शन है उसका क्या लिखेंगे, f dash of u. Okay, but into ये u का अगेन करना पड़ेगा, तो u क्या है हमारा, x बाई वाई है, तो x बाई वाई का x के रिस्पेक्ट में क्या होगा, तो देखो ये वन बाई वाई जो है ना वो कांस्टेंट हो जाएगा, बाहर निकलेगा, तो x का क्या आंसर आएगा, वन आएगा। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना पड़ेगा, one by y into one मतलब वन बाई वाई हो जाएगा। सो यू का डेरिवेटिव जो है x के रिस्पेक्ट में क्या आएगा, वन बाई वाई। ओके, इसका क्या f dash u into u का अगेन करना पड़ेगा, यू क्या है हमारे लिए, एक्स बाई वाई है, गेटिंग। तो ये आ गया आंसर। तो ये रूल आपको पता होना चाहिए। तो देखो यही लिखा है। अब del z by del x है, स्टैंडर्ड नोटेशन में हम क्या लिखेंगे, उसको पी लिखेंगे। तो ये पी इक्वल टू क्या, ये आ जाएगा पूरा। तो पी इक्वल टू क्या लिखा है देखो, f dash u into one by y, ये पूरा आ गया आंसर हमारा। ओके, तो बहुत ईजी रहता है। अब क्या करना है, सेम एग्जाम्पल है, सेम इक्वेशन है फंक्शन, उनको हमें x की जगह पे हमें किसके रिस्पेक्ट में करना है अभी डिफ्रेंशिएशन पार्शियली y के रिस्पेक्ट में। तो क्या लिखेंगे, ये यहाँ पे z का y के रिस्पेक्ट में del z by del y लिखेंगे x की जगह पे, और f ऑफ यू का डेरिवेटिव क्या आएगा, f dash of u into ये u जो है उसका अगेन करना पड़ेगा किसके रिस्पेक्ट में, y के रिस्पेक्ट में। तो ये u है, तभी y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो ये जो आ, एक्स है वो कांस्टेंट है तो वो बाहर निकल जाएगा, तो हमें कि, किसका करना पड़ेगा, वन बाई वाई का, और इसका क्या होता है, minus one by y square होता है। आप you by we करें, only v one by v दिया हो तो उसका डेरिवेटिव क्या लिखते हैं, minus one by v square लिखते हैं ना। तो सिमिलरली एक्स कांस्टेंट को बाहर निकाल दिया, वाई वन बाई वाई का क्या आएगा, minus one by y square. तो हम क्या लिखेंगे, ये minus x by y square लिख सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, minus x by y square, right. U का डेरिवेटिव कैसे किया पता चला, minus x by y square. यहाँ पे del z by del y का स्टैंडर्ड नोटेशन में क्या लिखते हैं, क्यू, तो उसकी जगह पे क्यू लिख दो, तो क्यू इक्वल टू क्या आएगा, एफ डैश यू ब्रैकेट में क्या है, minus x by y square. Okay, यही इंपॉर्टेंट है मेन, क्या करना है। अब क्या करेंगे, ये इक्वेशन नंबर मान लो वन है हमारे लिए, ये इक्वेशन नंबर टू है, एक्स एंड वाई के रिस्पेक्ट में हमने पार्शियली डिफ्रेंशिएट कर दिया। अब हमें करना क्या है, मेन एलिमिनेट करना है। किसको करना है, तो फंक्शन को करना है। तो यहाँ पे फंक्शन कौन सा है, तो देखो ये एफ डैश यू जो है ना, ये दोनों में ये फंक्शन है, उसको हमें निकालना है। कैसे निकालेंगे, ये दो इक्वेशन पर से हमें पहले सोचना है। तो सेम तरीका हम यूज़ करेंगे, ये ये equation one divide by two कर दो तो दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो ये मेथड से भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, देखो सेम बुक में अलग दिया है, मैं आपको बताता हूँ। सो पी बाई क्यू करेंगे, equation number one by two, तो क्या होगा, ये पी लेफ्ट साइड पे बाई क्यू होगा इक्वल टू राइट साइड पे क्या होगा, ये f dash u f dash u cancel, तो ये one by y divide by क्या आएगा, minus x by y square. तो यहाँ पे वाई एक कैंसिल हो जाएगा और ऊपर जाएगा तो क्या होगा, minus y by x. Okay, तो ये इनकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ p by q equal to, ये वाई एक कैंसिल हो जाएगा, देखो ये, तो ये वाई ऊपर चला जाएगा तो माइनस वाई बाई क्या आएगा, एक्स आएगा। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, पी एक्स इंटू ये माइनस क्यू वाई, उनको एक साथ ले लो तो क्या आएगा, p x plus q y equal to zero answer आ जाएगा। तो एक मेथड हो गई जो हम करते आए हैं। Equation number one divide by two कर दो, ये वन है, ये हमारे लिए टू है, तो वन डिवाइड बाई टू कर दो तभी आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या किया है बुक में देखो, आ, हमारे पास दो इक्वेशन है ना, तो क्या करना है, ये जो पहला इक्वेशन है ना वहाँ पे हम क्या लिखते हैं, इनकी जगह पे f dash u equal to क्या लिखेंगे, ये पी तो है लेफ्ट साइड और ये वाई जो है ना उनको लेफ्ट साइड ले लो, तो क्या आ जाएगा, पी वाई आ जाएगा। So f dash u equal to क्या लिख सकते हैं, पी वाई लिख सकते हैं। तो एफ डैश यू की जगह पे ये जो नंबर टू इक्वेशन है उसमें एफ डैश यू की जगह पे क्या लिख दो, पी वाई। तो देखो क्या आएगा, q equal to f dash u की जगह पे क्या रखा, पी वाई, और ये तो है ही। तो देखो ये जो इक्वेशन आया अभी इसमें पूरा निकल गया है, फंक्शन एलिमिनेट हो गया। तो बस ये इक्वेशन नंबर वन पे से एफ डैश यू की वैल्यू ये यहाँ पे एंटर कर दो इक्वेशन नंबर टू में, तब भी हमारा आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ पे वाई कैंसिल हो जाएगा ये, तो क्या बचेगा, माइनस ये p x by y. So q equal to ये आ जाएगा, क्यू इक्वल टू ये टर्म आ गई, तो ये वाई क्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, क्यू वाई, और यहाँ पे क्या रहेगा, माइनस पी वाई, सेम आ गया, माइनस पी वाई को लेफ्ट साइड ले लो तो आ गया p x plus q y equal to zero. अब देखो ये सिंपल इक्वेशन दिख रहा है, कौन सा है ये, पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन है, जो हमें बनाना है वो है। कैसे, आप बोलोगे कि यहाँ पे कोई डेरिवेटिव टर्म तो है नहीं पार्शियल, तो कैसे बोलेंगे, तो देखो भाई यहाँ पे जो पी है ना, ये पी एंड क्यू जो है ना वो एक पार्शियल डेरिवेटिव टर्म ही है। पी मतलब क्या है, del z by del x, हमने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है, और क्यू क्या है, del z by del y. Okay, तो ये एग्जाम्पल हुए बाय एलिमिनेशन या बाय एलिमिनेटिंग आर्बिट्रेरी फंक्शन के बारे में। सो उसकी जो दूसरी मेथड है वो हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे। ऐसा फंक्शन दिया हो कोई भी एक phi u comma v equal to zero, ऐसा कोई फंक्शन दिया हो इक्वल टू जीरो करके, राइट, तो हमें कैसे करना है वो इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, इंपॉर्टेंट मेथड है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे।